लिटरेरी क्रिटिसिज्म का मतलब होता है किसी भी लिटरेरी वर्क पर अपना जजमेंट देना कि इस स्पेसिफिक वर्क के बारे में मैं क्या सोचता हूँ, इसमें क्या कमियाँ हैं, क्या खूबियाँ हैं, इन सब के बारे में बताना क्रिटिसिज्म करना होता है। तो इसकी शुरुआत कहाँ से हुई? इसकी शुरुआत मानी जाती है एंशिएंट ग्रीक टाइम से। ये एंशिएंट ग्रीक टाइम से चलता है जब से लोगों ने लिटरेचर लिखना शुरू किया होगा, लगभग फिफ्थ सेंचुरी या फोर्थ सेंचुरी बीसी से। एथेंस नाम की जगह थी, उस जगह पर लिटरेरी एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा होती थी। ये समझ लो लिटरेरी एक्टिविटीज़ का हब थी वो जगह, तो वहाँ पे क्रिटिसिज्म भी होता था। और उस टाइम के दो सबसे बड़े क्रिटिक्स थे प्लेटो और एरिस्टोटल। यहाँ से क्रिटिसिज्म की शुरुआत होती है और ग्रीक क्रिटिसिज्म में सबसे पहले साइंटिफिक क्रिटिक्स एरिस्टोटल और प्लेटो ही थे। एरिस्टोटल लिटरेचर के सबसे पहले थियोरिस्ट थे जिन्होंने क्रिटिसिज्म को लेकर अपनी एक थ्योरी दी थी। इन्होंने अपनी एक बुक लिखी थी पॉलिटिक्स, जिसमें इन्होंने कुछ चीज़ें बताई थी कि कॉमेडी और ट्रेजेडी कैसे लिखी जानी चाहिए। और पॉलिटिक्स तो मान लो सबसे इंपॉर्टेंट है अगर आपको क्रिटिसिज्म की शुरुआत समझनी है तो। लेकिन इसके बाद क्या होता है, लिटरेचर का सेंटर अब सिर्फ एथेंस नहीं रह गया था, लिटरेचर अब फैल गया था चारों तरफ। अब आर्ट और कल्चर में नई नई जगहों पर उपलब्धियां होने लगी थी। उनमें से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जगह थी इजिप्ट में अलेक्जेंड्रिया। लेकिन एरिस्टोटल के बाद में लिटरेरी क्रिटिसिज्म में इतनी कोई खास ग्रोथ नहीं हुई। लिटरेचर में ज़रूर ग्रोथ हुई, लेकिन लिटरेरी क्रिटिसिज्म में कोई खास ग्रोथ नहीं हुई। एरिस्टोटल के बाद किसी भी राइटर ने क्रिटिसिज्म में अपने ओरिजिनल वर्क्स को प्रोड्यूस नहीं किया। पुराने वर्क्स को कॉपी करना, क्लासिफाई करना, यही करते रहते थे, खुद का कुछ भी नया नहीं था। ध्यान देना दोस्तों, ग्रीक्स के बाद में आते हैं रोमन्स। अब रोमन्स की एज में सबसे ब्रिलियंट राइटर्स आए थे दोस्तों, मैं क्या बोल रहा हूं, क्रिटिक्स नहीं, राइटर्स आए थे। इस वक्त लिटरेचर और कल्चर का सेंटर था रोम। सबने लिटरेचर की वीडियोस में देखा है कि किस तरीके से रोमन कॉन्क्वेस्ट हुई थी। तो रोम, रोमन्स आ गए थे इधर और रोम लिटरेचर का, कल्चर का सेंटर बन गया था। और रोमन राइटर्स ने क्या किया था, पुराने ग्रीक वर्क्स को पढ़ना शुरू कर दिया। एरिस्टोटल और प्लेटो के टाइम के ग्रीक वर्क्स को पढ़ना शुरू कर दिया। ये रोमन्स उनकी यानी कि ग्रीक्स की बराबरी करना चाहते थे। ध्यान रखना, किसी भी ब्रिलियंट राइटर ने इंस्पिरेशन लेने के साथ साथ अपने से पहले वाले की बराबरी करने की कोशिश की है, तो ये ग्रीक्स की बराबरी करना चाहते थे। तो इन्होंने क्या फैसला किया कि हम लोग ग्रीक्स को कॉपी नहीं करेंगे, यानी हम अपना ओरिजिनल वर्क प्रोड्यूस करेंगे। इन्होंने फैसला किया, लेकिन एक्चुअली ऐसा कुछ ये कर नहीं पाए। इन्होंने ज्यादा से ज्यादा बस क्या किया, ग्रीक राइटर्स को ट्रांसलेट कर दिया, स्पेशली एरिस्टोटल के वर्क्स को।
और वो भी ठीक से नहीं कर पाए, कुछ गलतियाँ भी कर दी थी। इनके टाइम के फेमस क्रिटिक्स थे होरेस, लंजाइनस और क्विंटिलियन। अब इसके बाद जब रोमन एम्पायर टूटा यानी खत्म हुआ अराउंड फिफ्थ सेंचुरी एडी, फिर एकदम डार्क और बंजर एज शुरू हो गई। यानी फिर आता है मिडिवल एज का, मिडिवल एज का क्रिटिसिज्म। मिडिवल एज में कोई वर्क ही प्रोड्यूस नहीं हुआ। ये टाइम लिटरेचर को कोई खास ग्रोथ नहीं दे पाया, लेकिन फिर भी लिटरेचर पूरी तरीके से भुलाया नहीं गया था। कुछ ऐसे पढ़े लिखे स्कॉलर्स थे जिन्होंने बचा के रखा था, जिन्हें इंटरेस्ट था लिटरेचर पढ़ने में, लेकिन उनका भी पढ़ा लिखा होना नहीं होना एक बराबर था। वो सब चीज़ों को लॉजिकली लेने लगे थे, लिटरेचर को लॉजिकली लेने लगे थे कि इसमें कौन से रूल्स लगेंगे, इसमें कौन से रूल्स लगेंगे। फिर उन्होंने क्या किया कि पुराने एंशिएंट मास्टरपीसेस जो थे उनको पढ़ना शुरू कर दिया। लेकिन कुछ भी कहो, डार्क एज डार्क ही थी, बंजर थी। और इस डार्क एज में, डार्क एज में बिल्कुल अंधेरे में एक ही लाइट थी, दाते। दाते को लिटरेचर में लाइट कहा जाता है डार्क एजेस की। लेकिन क्रिटिसिज्म में कोई नहीं था इस एज में, क्योंकि जब लिटरेरी वर्क ही प्रोड्यूस नहीं हो रहे थे तो क्रिटिसिज्म होता किसका। फिर आता है रेनेसा। रेनेसा के बारे में मैंने आपको बताया है कि कुस्तुनतुनिया नाम की जगह पर तुर्कों ने जब आक्रमण कर दिया तो वहाँ से लोग ग्रीक और रोमन मैन्यूस्क्रिप्ट्स को लेकर भागे इटली की तरफ। इटली में जाकर वो बस-, बसे। तब यूरोपियंस ने सोचा कि हमारे भी पुराने मास्टरपीसेस हैं, हमें उनको स्टडी करना चाहिए। फिर लोगों ने ग्रीक और रोमन वर्क्स को फिर से पढ़ना शुरू किया। पढ़ना क्या शुरू किया, रेनेसा एज में ट्रांसलेट करना शुरू कर दिया। पूरे यूरोप में बड़ा इंटरेस्ट आ रहा था क्लासिकल राइटर्स को पढ़ने का, उन्हें ट्रांसलेट करने का। लोगों में इच्छा थी, मैंने आपको बताया था इंटेलिजेंट इंसान की इच्छा होती है कि वो जो अपने से पहले के ग्रेट राइटर्स थे उनसे आगे बढ़े, उनके बराबर लिखे। तो इनमें रेनेसा की एज में एक इंटरेस्ट जागा कि हम ग्रीक्स के बराबर लिखेंगे, बल्कि उनसे अच्छा लिखेंगे। भले ये ग्रीक्स और रोमन्स को पढ़ रहे थे, लेकिन इनके हिसाब से ग्रीक्स घमंडी थे और रोमन्स बदतमीज। तो ये लोग अपना कुछ बड़ा और ओरिजिनल लिखना चाहते थे। ये भी ओरिजिनल लिखना चाहते, लेकिन इन्होंने भी ग्रीक्स को कॉपी ही किया। जैसे इंग्लिश पोएट्री में क्लासिकल मीटर का यूज़ किया इन्होंने। एक और चीज़ ये थी कि ये लोग प्यूरिटन्स पर अटैक करते थे, क्योंकि धर्म का इस वक्त बोलबाला हो गया था डार्क एजेस के अंदर, तो प्यूरिटन्स पर अटैक करते थे। तो इस टाइम के सबसे बड़े और सबसे पहले क्रिटिक थे रेनेसा एज के सर फिलिप सिडनी, जिन्होंने एक वर्क लिखा था अपोलॉजी फॉर पोएट्री। दरअसल हुआ क्या था, एलिजाबेथन एज में एक प्यूरिटन ड्रामेटिस्ट थे स्टीफन गॉसन नाम के, उन्होंने एक वर्क लिखा था द स्कूल ऑफ अब्यूज, जिसमें उन्होंने इंग्लिश पोएट्री को टारगेट किया। बोले कि ये सोसाइटी इसलिए ऐसी है क्योंकि यहाँ के ड्रामा और पोएट्री इस टाइप के होते हैं।
तो सर फिलिप सिडनी को आया गुस्सा, उन्होंने लिख दिया अपोलॉजी फॉर पोएट्री को। ये बहुत ही फ़ेमस वर्क है दोस्तों, इसको पढ़ाया मैंने। इस वर्क में उन्होंने पोएट्री को डिफेंड करने के लिए काफ़ी सारे आर्ग्यूमेंट्स दिए थे और ये वर्क बन गया लिटरेरी क्रिटिसिज्म में एक पीस, एक मास्टरपीस। और इसी रेनेसा एज के एंड में एक राइटर थे Ben Jonson. Ben Jonson dramatist थे। ये दूसरे थे जिन्होंने लिटरेरी क्रिटिसिज्म पर इस एज में काम किया। बेन जॉनसन को वैसे नियो क्लासिकल में भी गिना जाता है क्योंकि इन्होंने ही शुरू किया था लिबरल क्लासिसिज्म। फिर आता है नियो क्लासिकल एज का क्रिटिसिज्म। अब ध्यान देना दोस्तों, ये एक ऐसी एज थी जब इन्होंने एरिस्टोटल को एक तरह के, एक तरीके से डिक्टेटर बना दिया था। फ्रेंच क्रिटिक्स तो एरिस्टोटल के रूल्स को कॉपी करना मस्ट बोलते थे कि मस्ट है इसको कॉपी करना। नियो क्लासिकल्स तो फॉलो ही फ्रेंच क्रिटिक्स को करते थे। फिर आते हैं इस एज में इंग्लिश लिटरेचर के first systematic critic John Dryden. John Dryden, Samuel Johnson और पोप, एडिसन, ये सब ग्रेट क्रिटिक्स थे इस एज की, नियो क्लासिकल एज की। तो नियो क्लासिकल एज क्रिटिसिज्म में बहुत ग्रेट थी। इसके बाद फ्रेंच रेवोल्यूशन हो गया, लोग जर्मन आइडियलिस्टिक फिलोसफी की तरफ झुकते गए और रोमांटिसिज्म आ गया, जिसमें इंडिविजुअलिटी और सब्जेक्टिविटी पर फोकस किया गया कि रूल्स क्या होते हैं। रूल्स इतने मायने नहीं रखते, बल्कि इंडिविजुअल क्या सोचता है, वो क्या समझता है, ये मायने रखता है। इंडिविजुअल फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पर जोर दिया गया। तो उस वक्त विलियम वर्ड्सवर्थ एक पोएट थे, उन्होंने प्रेफेस टू लिरिकल बैलेड्स लिख दिया। उसमें उन्होंने लिखा कि मैं क्यों पुराने रूल्स को फॉलो करूं, मैं एक इंडिविजुअल हूं और मुझे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का हक है। तो ये प्रेफेस टू लिरिकल बैलेड, ये वर्क लैंडमार्क की तरह था हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश क्रिटिसिज्म में। दोस्तों एक कमी थी, कमी ये थी कि यहाँ पे कोई ऐसा क्रिटिक नहीं था, रोमांटिक एज में कोई ऐसा क्रिटिक नहीं था जो सिर्फ क्रिटिसिज्म से जुड़ा हो, यानी वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज। कॉलरिज ने लिखा बायोग्राफी लिटरेरिया, ये दोनों रोमांटिक एज में ग्रेट क्रिटिक्स माने जाते हैं। लेकिन दोस्तों ये तो पोएट थे, इन्होंने अपने हिसाब से ही रूल्स बना दी, कोई ग्रेट क्रिटिक नहीं था। जैसे कि विक्टोरियन एज में मैथ्यू आर्नोल्ड। फिर क्या होता है, इसके बाद में आती है विक्टोरियन एज। उसमें यह बताया गया कि रोमांटिक्स ने जरूरत से ज्यादा ही इंडिविजुअलिटी पे फोकस किया। मूड होता था वैसा लिखते थे, रूल्स और प्रिंसिपल की कोई परवाह नहीं थी। इनके वर्क्स में बहुत सारी अब्सर्डिटीज आ, आ जाती थी, इसलिए इन्हीं के रिएक्शन में विक्टोरियन एज I. Victorian age में फिर से डिसिप्लिन को कायम करने की कोशिश की गई और इस वक्त के सबसे फेमस क्रिटिक थे मैथ्यू आर्नोल्ड और वाल्टर पेटर। इसी एज में एस्थेटिक मूवमेंट की शुरुआत हुई, आर्ट फॉर आर्ट सेक पर फोकस किया गया और वाल्टर पेटर भी इस टाइम के ग्रेट क्रिटिक थे। फिर इसके बाद मॉडर्न एज आ जाती है। मॉडर्न एज में T S Eliot, F R Leavis, I A Richards, ये मॉडर्न एज के ग्रेट क्रिटिक्स थे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।